वजीर गंच कजबा में आवला रोड मंडी के पास अवेद रूप से संचालित हो रहे हैं नर्सिंग हूम में प्रसव के दुरान एक महिला की मौत हो गई है आपको बता दें जोला चाप डॉक्टर की सीमो से कई बाश शिकायत कर चुके हैं पर कोई भी कारवाई नहीं हो रह श्रीवती पत्नी चंद्रेश का इलाज डेर महिने से खान रसिंग हूम में चल रहा था म्रतक का माय का गाउं गोठा में था म्रतक के पती का आरोप है कि डॉक्टर खान ने जच्चा बच्चा दोनों की ग्यारेंटी ले रखी थी लगातार तवित खराब होने पर इंजेक्शन लगाते रहे जब महिला के मुह से खून आने लगा उसके बाद डॉक्टर ने बंदायू ले जाने को कहा ब्रतक महिला को बंदायू ले जाते समय मौत हो गई पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की घरवालों का रहा है कि पुलिस और इस्थानी नेताओं ने क्या मामला था कैसे कैसे करका रहा है क्या मामला था है तो आपको यह हमें पतो चल दी तो हमें बताते कि वैसला हो रहा है अब वहां लेखा रखा है कोई कावज हैं तो हम से के रहे चलो वहां चलो बुला रहे हैं तो हम काई साब भी ले बिला कर दो कोई बाद मिया जाओ तुमसे जवर्दस्ती साहिन करा लिए कहने का मतलब यह अगर तुम्हें पता रहा नहीं गया तो पढ़के तो सुना दे क्या मतलब है कि तो इतना जालते हैं वे जो कहरा है हम तीन हो यह हम ना करो पोई मालिक ना हम मालिक लड़की हो तुम तो लड़की का हस्बेंड अव पतियो तुम्हारा हक नहीं हो फो जहते हो गया मेरे एक लागग रुपे सामने आगया किस ने दी आए वह कोई और लोग ती उन लोग ती ने जानते नहीं नहीं लाग रुपा दे आगया